नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुक्ता दीक्षित Astrologer. आज हम बात करेंगे आपका कल का मार्केट कैसा रहेगा, यानी कि 1 अगस्त 2023 मंगलवार का दिन रहेगा। मार्केट कैसा रहेगा ग्रह स्थिति के अनुसार आप लोगों को बतलाऊंगी। जैसा कि आज के मार्केट के लिए आप लोगों को जानकारी दी गई थी कि जो है अप साइड में कुछ डाउन देखा जाएगा, तो मार्केट में अप की स्थिति भी बनी और डाउन की भी बनी थी। तो इस प्रकार से जो है और अंत में आज बहुत तेज़ मार्केट हमको देखने को मिला। तो यह ग्रह स्थितियाँ जिस प्रकार से हो जाती हैं वैसा मार्केट चलता है। तो जी हाँ दोस्तों, चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए। इसके साथ ही साथ आप हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न वास्तु के साथ साथ शेयर मार्केट के एस्ट्रोलॉजी में आप gold, silver, Nifty, Nifty bank, crude oil का दैनिक, वीकली और मंथली प्रेडिक्शन प्राप्त कर सकते हैं। और इसके साथ Disclaimer पढ़ना आपके लिए अति अनिवार्य है। और जो लोग भी चैनल से नए जुड़ते हैं वह बात ज़रूर जानें कि हमारे सारे प्रेडिक्शन जो रहता है एस्ट्रोलॉजी के बेस पे रहता है। तो जब भी आप मार्केट में काम करते हैं मार्केट का रुख जरूर देखें, अपने स्वविवेक का उपयोग जरूर करें। इसके बाद आप ज्योतिष के टिप्सों को देख सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, कल के मार्केट क्या रहने वाला है इसके बारे में जानकारी देंगे। जैसा कि आज के मार्केट के लिए गोल्ड के लिए और सिल्वर, क्रूड ऑयल आदि के लिए जो मैंने वीडियो डाला था गोल्ड सिल्वर क्रूड ऑयल का कि उसमें तेज़ी देखी जाएगी, तो बराबर आज गोल्ड सिल्वर क्रूड के मार्केट में जो है तेज़ी देखने को मिली हमको। और जो मैंने गोल्ड का तार, टारगेट निकाला था उनसठ हज़ार पाँच सौ निन्यानवे, इसके आसपास गोल्ड का मार्केट जा चुका है। और जो है आपके सिल्वर में भी तेज़ी देखी गई, इसके साथ जो है क्रूड ऑयल में भी अच्छी तेज़ी देखने को आज हमें मिली। तो इस प्रकार से ग्रह गणना के अनुसार एक अनुमान, एक अंदाज लग जाता है कि आखिर क्या स्थितियां बन सकती हैं। अब हम देखेंगे कि आपके Nifty Bank Nifty के मार्केट में कल क्या होने वाला, क्या स्थिति बन सकती है। और आज भी मार्केट में जो है ज़बरदस्त उठापटक देखने को मिली थी। जिनको अंदाज रहा उन्होंने तो अच्छे से काम किया होगा, वरना आज कई लोगों को नुकसान भी उठाना पड़ा होगा। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम देखेंगे कि कल की ग्रह स्थितियाँ क्या कह रही हैं। तो सबसे पहले पंचांग देखते हैं। मंगलवार का दिन रहेगा, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र रहेगा कल जो है आपके शाम को चार बजकर दो मिनट तक। इसके बाद से जो है श्रवण नक्षत्र का प्रभाव आ जाएगा और मकर राशि कल पूरे दिन रहेगी। और इसके साथ यदि हम देखते हैं तो चंद्र और प्लूटो का योग बन रहा है, सूर्य आ, सामने है और चंद्र सूर्य का योग केंद्र में बना हुआ है। इसके साथ जो है बुध, शुक्र और मंगल का योग है, षडाष्टक योग कल बन रहा है। तो ऐसी स्थिति में मार्केट में भी कल कुछ उठापटक हमको देखने को मिल सकती है। तो जी हाँ दोस्तों, आगे की स्थिति क्या और बनेगी क्लियर करूँगी आप लोगों को। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि आज का जो राशिफल क्या रह सकता है, राशिफल आप लोगों को बतलाऊंगी। बारह राशियों पर कल क्या प्रभाव रह सकता है ग्रह स्थिति के अनुसार। तो जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले आती है हमारी मेष राशि। तो मेष राशि वालों के लिए कल का दिन शुभ है, काम करके लाभ ले सकते हैं। इसके बाद आती है आपकी वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए भी लाभ का योग बना हुआ है, काम करके आप लाभ ले सकते हैं। इसके बाद आती है आपकी मिथुन राशि, मिश्रित योग है, प्रॉफिट मिलते ही मार्केट से बाहर हो सकते हैं, वरना आपको बड़ी नुकसानी उठानी पड़ सकती है। कर्क राशि वालों के लिए लाभ का योग है, आप भी काम करके लाभ ले सकते हैं। सिंह राशि वालों के लिए हानि का योग बन रहा है, काम ना करें तो बेहतर रहेगा। कन्या राशि वालों के लिए पूर्ण लाभ का योग है, काम करके लाभ मिलेगा। तुला राशि वालों के लिए लाभ का योग है, काम करके लाभ मिलेगा। वृश्चिक राशि वालों के लिए जो है मिश्रित योग है, प्रॉफिट मिलते ही बाहर हो जाएं वरना हानि हो सकती है। धनु राशि वालों के लिए लाभ का योग है। मकर राशि वालों को जो है हानि उठानी पड़ सकती है। अगली राशि आती है आपकी कुंभ राशि। जी हाँ दोस्तों, कुंभ राशि वालों के लिए पूर्ण हानि का योग बन रहा है और मीन राशि वालों के लिए पूर्ण लाभ का योग बना हुआ है। तो जिन राशि वालों के लिए लाभ के योग हैं वे काम करके लाभ ले सकते हैं और जिनको हानि बनी हुई है बहुत ही सोच विचार के काम करें या ना करें तो बेहतर रहेगा। तो जी हाँ दोस्तों, ग्रह स्थिति के अनुसार जो है अब हम देखेंगे कि कल के मार्केट में क्या स्थिति बन सकती है। जैसा कि आज सवा नौ बजे जो आपके लेवल निकाले गए थे ग्रह स्थिति को देखते हुए, तो Nifty के लिए निकाला गया था उन्नीस हज़ार सात सौ चार, लेकिन Nifty का जो टारगेट गया आपका उन्नीस हज़ार सात सौ बहत्तर तक गया जो मैंने निकाला था, इससे भी जो है आगे गया। इसके साथ डाउन में निकाला था उन्नीस हज़ार पाँच सौ अंठावन, तो ये उन्नीस हज़ार पाँच सौ सत्तावन तक ही गया। इसके साथ जो है Bank Nifty के लिए दिया गया था पैंतालीस हज़ार छः सौ सैंतीस, तो आपका मार्केट गया था छः सौ चौरानबे। हाई के लिए, लो के लिए जो दिया गया था उसको मार्केट पार नहीं कर पाया, नहीं निकाल पाया पैंतालीस हज़ार दो सौ पचास, तो इसके ऊपर ही आपका मार्केट रहा। तो जी जी हाँ दोस्तों, ग्रह स्थिति के अनुसार एक अनुमान, एक अंदाज लग जाता है और यह जब लेवल हमको समझ में आ जाते हैं तो हम फर्स्ट लेवल लेकर के भी काम करके प्रॉफिट बना सकते हैं। अधिक लालच लोभ करने पर मार्केट में ज़बरदस्त हानि उठानी पड़ती है। बहुत से ऐसे लोग हैं जो इस बात को नहीं समझते हैं और अपना पैसा ख़राब करते हैं। तो वे सभी लोग बहुत ही सावधानी पूर्वक काम करें, क्योंकि बहुत से ऐसे लोगों के फ़ोन आते हैं, कुंडलियाँ देखते हैं जिनसे कि जानकारियाँ लगती हैं। तो जब आपकी पत्रिका में योग हों पूर्ण लाभ के, तभी आप मार्केट में काम करें। मार्केट को पहले बहुत अच्छे से समझें कि मार्केट की दिशा क्या होने वाली है, तभी आप कोई निर्णय लेकर काम करें। यदि आप जल्दबाजी में कोई भी काम करेंगे मार्केट का तो आपको ज़बरदस्त हानि उठानी होगी, क्योंकि व्यक्ति को यह नहीं मालूम पड़ता है कि आगे क्या स्थिति बन सकती है। केवल हम एस्ट्रोलॉजी के बेस पर ही एक अनुमान लगा सकते हैं कि आगे क्या स्थिति हो सकती है। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम देखेंगे कि मार्केट में कल क्या स्थिति बन सकती है। यदि हम ग्रहों की स्थितियाँ देख रहे हैं तो कुछ समय, यानी कि यदि हम जो है सुबह के समय में देखेंगे तो यहाँ पर जो है मिक्स ट्रेंड में कुछ अप के साइड मार्केट देखा जा सकता है और इसके बाद अप डाउन साइड की स्थिति बन सकती है, तो डाउन साइड की उम्मीद ज़्यादा समझ में आ रही है। और काम के योग जो बन सकते हैं, जैसा कि आज आपका जो मार्केट चला है और इस मार्केट के हिसाब से कल जो है यदि हम पॉइंट देखते हैं तो लगभग 50 पॉइंट से लेकर के 135 पॉइंट के बीच में Nifty में कार्य योग बनेंगे। और इसके साथ यदि हम आपके Bank Nifty के लिए देखते हैं तो यहाँ पर भी जो है 180 पॉइंट से लेकर के लगभग 400 पॉइंट के आसपास ही कार्य योग कल बन सकता है। और इसके बाद जो है कल का मार्केट के लिए मैंने जो आपको अंक बतलाए हैं और जो आपके टारगेट रहते हैं यह सवा नौ बजे निकालने पर ही क्लियर और सही स्थिति इनकी समझ में आती है, इसलिए इस वीडियो में आप लोगों को टारगेट नहीं बतला पाती हूँ। तो जो लोग भी हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न वास्तु का परामर्श चाहते हैं वो कार्यालय के दिए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। और इसके साथ ही आप हमारे कार्यालय से gold, silver, Nifty, Nifty bank, crude oil का दैनिक, वीकली और मंथली प्रेडिक्शन ले सकते हैं। टारगेट और लेवल जान सकते हैं कि कितना मार्केट आपका काम कर सकता है। और इसके साथ जो है कब अप कब डाउन के योग बनेंगे ग्रह स्थिति के अनुसार, वह भी हम आपको टाइम फ्रेम पूरी जानकारी देते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, आप रिपोर्टें ले सकते हैं, जानकारियाँ ले सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।